Hello friends, welcome back to the channel. तो ये video Himachal pradesh university B.ED counselling के रिगार्डिंग रहने वाली है। तो Himachal pradesh university का जो mop up round था वो तीन से चार दिन पहले हो गया था। उसके बाद open round जो होता है उसके बारे में कोई नोटिफिकेशन HPU के द्वारा जारी नहीं की गई। आज पाँच बजे के बाद मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, क्योंकि मैंने आज पूरा दिन उनके जो हेल्पलाइन नंबर है उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की, परंतु कोई रिस्पांस नहीं आया उनकी तरफ से। HPU की तरफ से कोई रिस्पांस नहीं देखने को मिला। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि open round जो होना था इसके चांसेस अब ना के बराबर हैं, क्योंकि अगर होना होता तो अभी तक इसके लिए कोई नोटिफिकेशन जारी होती, वैकेंट सीट्स की लिस्ट जारी होती, अभी तक वो भी आई नहीं आई है। तो I think अब मैनेजमेंट सीट से ही एडमिशन लेनी पड़ेगी, जिनकी या जिनको एडमिशन नहीं मिली है तो आप मैनेजमेंट कोटे से एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि open round अब नहीं हो पाएगा। ये कोई ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है यूनिवर्सिटी ने, परंतु इनकी चुप्पी ही बता रही है कि अब नहीं हो पाएगा, क्योंकि काफ़ी समय हो चुका है। एक काउंसलिंग से दूसरे काउंसलिंग तक इतना समय नहीं लगता है, वो भी लास्ट काउंसलिंग की, क्योंकि अब क्लासेस भी शुरू हो चुकी हैं और बहुत से बच्चों की कमेंट्स आ रही है कि क्लासेस शुरू हो चुकी हैं या कब होंगी। तो मैंने यहाँ पता किया है, तो यहाँ प्राइवेट कॉलेज में क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। आप अपने इंस्टीट्यूशन में कॉल करके पता कर सकते हो। वैसे मैक्सिमम इंस्टीट्यूशन में क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, तो आप क्लासेस में जाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एक सेमेस्टर होता है तो इसका बहुत जल्दी निकल जाता है ये। तो बात करते हैं कि अब क्या होगा। तो अब आपको भी अब आपको जो एडमिशन है वो मैनेजमेंट कोटे से ही लेनी पड़ेगी। मैनेजमेंट कोटे से आपको पता है कि इनकी फ़ीस जो है ये बहुत ज़्यादा रहती है as compare to normal seat. तो मैनेजमेंट सीट्स कॉलेज वाले ही अलॉट करते हैं। तो इससे पहले कि आपकी सीट्स कोई और ले ले, तो आप कॉलेज में पता करिए और एडमिशन ले लीजिए। open round कई का, का वेट मत कीजिए, क्योंकि इसका कोई पता नहीं है। 99% चांस है कि अब मैनेजमेंट सॉरी open round नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर होना होता तो यूनिवर्सिटी कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन जारी करती। तो ये छोटी सी जानकारी थी। मैंने पूरा दिन आज यूनिवर्सिटी को कॉल की इसी नंबर पे जिस पे मैंने पहले भी इनसे बात की हुई है, कोई रिस्पांस नहीं आया, कॉल नहीं उठाई गई यूनिवर्सिटी के दफ्तर से। तो आप एडमिशन ले लीजिए, अब open round का वेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसा ना हो कि मैनेजमेंट सीट्स जो है वो उसकी जगह भी कोई और ले ले, वो भी फुल हो जाए। तो इससे पहले आप एडमिशन टाइम ले लीजिए। और ये एक नोटिफिकेशन थी, अगर कोई नोटिफिकेशन आती है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। चैनल को subscribe कर लीजिएगा, कोई भी नोटिफिकेशन आती है HPU की तरफ से तो मैं जल्द से जल्द नोटिफाई कर दूंगा आपको। तो अगर कोई अपडेट आएगी then I will update you, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।